दोस्तो आज हम आपको सिरी किष्ण के बारे में कुछ रोचक तत्त बताने जा रहा हैं। भगवान सिरी किष्ण को अलग-अलग इस्थानों पर अलग-अलग नामों से जाना जाता है। दोस्तों उत्तर प्रदेश में किष्ण या गोपाल गुविंद इत्यादी नामों से जानते हैं। राजस्तान में सिरिनाथ जी या ठाकर जग की नाम से जानते हैं। महाराष्ट में बिठल की नाम से भगवान जाने जाते हैं। उडिसा में जगनात की नाम से जाने जाते हैं। बंगाल में गोपाल जी की नाम से जाने जाते हैं। तक्षन भारत में बैंकटेस या गोवंदा की नाम से जाने जाते हैं। गुजरात में द्वारकाधीस की नाम ही विख्यात है गोविंद्या गोपाल में गोव सब्द का अर्थ गाय इवं इंद्रियों दोनों से है गोव एक संस्क्रिट सब्द है और रिग्विद में गोव का अर्थ होता है मनुसकी इंद्रियां जो इंद्रियों का विजेता हो जिसके बसमें इंद्रियां हो वही इसलिए इन्हें आजीवन बासुदेव के नाम से जाना जाता है स्रीकृष्ण के दादा का नाम सूर्षेंथा स्रीकृष्ण का जन्म उत्तय प्रदेश की मत्रव जनपत की राजा कंस की जेल में हुआ था स्रीकृष्ण के भाई बल्राम थे लेकिन उध्धव और अंगिरस उनके चचेरे भाई थे अंगिरस ने बाद में तपस्या की थी और जन्धर्म के दिर्धंकर नेमिनात के नाम से विख्यास हुए थे शीकृष्ण ने सोला हजार राजकुमारियों को असम के राजा नरकासुर की कारागार से मुक्त कराया था और उन राजकुमारियों की आ पनाता नहीं था स्रीकृष्ण की मूल पट्रानी एकी थी जिनका नाम था रुकमनी जो महराष्ण के बिधर्वराजी के राजा रुकमी की बेहन थी रुकमी सुस्बाल का मित्र था और स्रीकृष्ण का सत्रू था दोस्तों दुरोईधन स्रीकृष्ण का संदी था और उस प्रेमका का नाम राधारानी था जो बरसाना की सरपंच ब्रिस भानू की वेटी थी स्रीकृष्ण राधारानी से निस्क्राम और निस्वात प्रेम करते थे राधारानी स्रीकृष्ण से उम्र में बहुत बड़ी थी लबक 6 साल से ज्यादा कांता था लेकिन स्रीकृष्ण न इसके बाद बूराधा से कभी नहीं मिले स्रीकर्ण बिद्या अर्ज़त करने हेतू मुध्वरा से उज्जयन मद्ध प्रदेश आये थे और यहां उन्होंने उच्च कोटी के ब्रहमर महसे संदीप नहीं से आलोकक बिद्याओं का ग्यान अर्जन किया था स्रीकर्ण की कुल 125 बर्स दाकी पर रहे उनके सरीर का रंग यहरा काला था और उनके सरीर से 24 गंटी पवित्रे अश्ट गंद महतता था उनके बस्त रेसम के पीले रंगे होते थे और मस्तख पर मोर मुकर सोबा देता था उनके सार्थी का नाम दारूप था और उनके रत में चार गोड़े होते थे उनकी दोनों आखों में प्रचंड सम्मुहन था स्रीकर्ण के कुल गुरू मारसी सांडिल ले थे स्रीकर्ण का नाम करा मारसी गर्ग ने किया था स्री कृष्ण के बड़े पोते का नाम अनुरिद्ध था जिसके लिए स्री कृष्ण ने बाण आसुल और भगवान सिफ़ से युद्ध करके उन्हें प्राज़त किया था स्रीकृष्ण ने गुजरात के समधर के बीचों बीच द्वार का नाम की राधधानी बसाई थी द्वार का पूरी सोने की थी और उसका निर्मार देवसिल भी बिस्व करमाने किया था स्रीकृष्ण को जरा नाम की सिकारी का बाण उनके पैर के अंगूठे में लगा वो सिकारी पूर्जन की बाली था बन लगने के पच्चाद भगवान सौलूग दाम गवन कर गए स्रीकृष्ण ने हर्याना की कुरुचित्र में अर्जुन कूपवित्र गीता का ग्यान रविवार सुकल पक्ष एकादसमी के दिन मातर 45 मिनट में दे दिया था